Hello and welcome to everyone to the online learning platform of Selection Mentor. यहाँ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो क्वेश्चन सीरीज चल रही है, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो हम लोग उन्हीं क्वेश्चन सीरीज में आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पर आप सभी लोग डेली अपडेट्स जो भी आपके क्लास के रिगार्डिंग या कौन सा शेड्यूल या आपकी कोई क्वेरी है, कुछ भी आपको कोई कंफ्यूजन है कि आप अपने फैकल्टीज से, अपने टीचर्स से कंसल्ट करना चाहते हैं, तो टेलीग्राम चैनल जो है आप उसको ज्वाइन करिए selection mentor कानपुर के नाम से जो है, और इवन आप फेसबुक और इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देरी ना करते हुए हम लोग चलते हैं कि आज के हमारा पहला प्रश्न क्या कहता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, quinine is obtained from which plant, यानी कि जो कुनैन है ये किस पेड़ से या किस पौधे से निकाला जाता है। तो सबसे पहली चीज जानते हैं हम लोग कि आखिर ये कुनैन है क्या। तो कुनैन जो है ये आपका यूज किया जाता है, एक केमिकल सब्सटेंस है, यानी कि रासायनिक पदार्थ है जो कि मलेरिया डिसीज के अगेंस्ट यूज किया जाता है, यानी कि मलेरिया के विरुद्ध यूज किया जाता है कुनैन को। ठीक है, तो ये किससे निकाला जाता है? तो यहाँ तो ऑप्शंस में है पॉपी यानी कि पोस्ता, एशिया, पैरुला और सिनकोना। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो जो पॉपी है, पॉपी यानी कि पोस्ता जो है, जो पोस्ता दाना होता है जो कि गरम मसाले में इस्तेमाल करते हैं, या इसका पूरा नाम जो है ओपियम पॉपी, यानी कि जो अफीम है, अफीम की का जो इस्तेमाल है या अफीम जो एक्सट्रैक्ट किया जाता है वो पॉपी, ओपियम पॉपी निकाला जाता है, अफीम के ही पेड़ से निकाला। अकेसिया की अगर हम लोग बात करें तो अकेसिया के पेड़ से इसकी आ, इसकी ब्रांचेस से और इसकी लकड़ी से कत्था निकाला जाता है जो कि किया जाता है। पैरुला जो है, फेरुला का इस्तेमाल किया जाता है, फेरुला की जड़ों से जो हींग निकाली जाती है, हींग जो कि हम लोग खाने में डिफरेंट डिशेस में फेरुला से लिया जाता है। और सिनकोना की छाल से जो है निकाला जाता है क्या, कुनैन, जो कि मलेरिया का मेडिसिन होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, यानी कि सिनकोना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which human body gland is known as master gland, यानी कि मानव शरीर की कौन सी ऐसी ग्रंथि है जिसको क्या कहा जाता है, जिसको मास्टर ग्रंथि के रूप में नाम के नाम से जाना जाता है, यानी कि मास्टर ग्लैंड। तो जो हमारी मास्टर ग्लैंड है, यानी कि अगर हम बात करें कि मास्टर ग्रंथि वो कौन सी है, ऑप्शन है आपके पैंक्रियाज यानी कि अग्नाशय, लिवर यानी कि यकृत, हाइपोथैलेमस या पीयूष ग्रंथि। तो हम लोग जानते हैं कि हमारी बॉडी में जो मास्टर ग्लैंड है वो आपका कौन सा है, पिट्यूटरी। क्यों? क्योंकि पिट्यूटरी यानी कि पीयूष ग्रंथि से डिफरेंट टाइप के हार्मोन्स रिलीज होते हैं। जैसे कि अगर तो टीएसएच, टीएसएच को हम लोग क्या कहते हैं बेटा? इसको कहा जाता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो कि थायराइड ग्लैंड को एक्टिवेट करने, जो रिलीज कहाँ से होता है? पिट्यूटरी रिलीज, यहीं से रिलीज होता है एसीटीएच यानी कि एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन। तो जो एसीटीएच है यानी कि एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन है, ये एड्रीनल ग्लैंड यानी कि हमारी जो अधिवृक्क ग्रंथियां हैं उनको एक्टिवेट करने का काम कर रहा है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो हमारी बॉडी में जो पिट्यूटरी है यानी कि जो हमारी पीयूष ग्रंथि है, यही बाकी की ग्लैंड्स को मैसेज देती है, तब वो काम करती है। मास्टर ग्लैंड के नाम से को जानते हैं तो पिट्यूटरी ग्लैंड को जानते हैं, यानी कि पीयूष ग्रंथि को माना जाता है, ठीक है। और हाइपोथैलेमस को कहा जाता है master of the master gland, यानी कि पिट्यूटरी का भी मास्टर कौन है? तो हाइपोथैलेमस होगा। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि which of the following gland is known as master of the master gland, तो होगा हाइपोथैलेमस। लेकिन अगर सिर्फ मास्टर ग्लैंड के बारे में पूछा गया तो आंसर होगा आपका पिट्यूटरी। मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is known as female hormone? निम्न में से किस हार्मोन को स्त्री हार्मोन के रूप में जाना जाता है या महिला हार्मोन कहा जाता है? ठीक है, तो स्त्री हार्मोन या महिला हार्मोन की अगर हम लोग बात करें तो ये फीमेल्स में ओव्यूलेशन में पार्टिसिपेट करता है, यानी कि अंडोत्सर्ग यानी कि एग्स के फॉर्मेशन और उनके प्रोडक्शन में मदद करता है, और साथ ही साथ उनके ब्रेस्ट इनलार्जमेंट के लिए यानी कि स्तनों की वृद्धि में भी सहायक है। तो वही हार्मोन कहलाता है महिला हार्मोन या स्त्री हार्मोन यानी कि फीमेल हार्मोन। तो ऑप्शंस है यहाँ पर एस्ट्रोजेंस, एंड्रोजन, टेस्टोस्टेरॉन और इंसुलिन। तो यहाँ पर अगर देखें तो इंसुलिन का काम क्या है? ये हमारी बॉडी में ब्लड शुगर लेवल यानी कि हमारे शरीर में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करने का काम कौन करता है? तो इंसुलिन करता है, ठीक है। टेस्टोस्टेरॉन की अगर हम लोग बात करें तो टेस्टोस्टेरॉन जो है ये आपका क्या है? वन ऑफ द एंड्रोजेंस है। तो एंड्रोजेंस की अगर हम लोग बात करें तो जो एंड्रोजेंस होते हैं उनमें से मेन क्या है? टेस्टोस्टेरॉन, जिसको कहा जाता है मेल हार्मोन यानी कि पुरुष हार्मोन के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। लेकिन वहीं जो एस्ट्रोजन है, एस्ट्रोजन को हम लोग क्या कहते हैं? स्त्री हार्मोन यानी कि फीमेल हार्मोन जो है वो कौन सा है आपका? वो है एस्ट्रोजन को कहा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, यानी कि एस्ट्रोजन को फीमेल हार्मोन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following nutrient do not provide energy, यानी कि निम्न में से कौन सा ऐसा पोषक तत्व है जो ऊर्जा प्रदान नहीं करता। तो हम लोग जो कुछ भी खाते हैं उसमें सभी न्यूट्रिएंट हम लोगों को यानी कि विभिन्न पोषक तत्व हम लोगों को मिलते हैं, और जब हमारी बॉडी में वन ग्राम कार्बोहाइड्रेट यानी कि कार्ब ऑक्सीडाइज्ड होता है तो उस समय उससे हमें क्या मिलता है, उससे हमें 4.2 कैलोरी एनर्जी मिलती है। ठीक है, वहीं प्रोटीन की अगर हम बात करें तो वन ग्राम प्रोटीन जब ऑक्सीडाइज्ड होता है तो इससे हमें लगभग कार्बोहाइड्रेट के बराबर ही यानी कि 4.1 कैलोरी एनर्जी मिलती है। वहीं फैट की अगर हम लोग बात करें, वसा की बात करें, तो वन ग्राम ऑफ फैट जब ऑक्सीडाइज्ड होता है यानी कि ऑक्सीकृत होता है तो उससे इसके यूटिलाइजेशन से हम लोगों को एनर्जी कितनी मिलती है, 9.1 कैलोरी एनर्जी मिलती है। और वहीं विटामिन जो है ये काम क्या करते हैं, ये एज अ कैटलिस्ट काम करते हैं यानी कि उत्प्रेरक के रूप में कार्य करते हैं हमारे शरीर में। तो विटामिन से हमें कोई भी एनर्जी नहीं मिलती। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, डी ऑप्शन यानी कि आपका विटामिन। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है the largest and heaviest organ of the human body. तो यहाँ पर देखिए कि मानव शरीर का सबसे बड़ा और सबसे भारी अंग कौन सा है। तो यहाँ पर दो क्वेश्चंस आपके एक साथ हैं, ठीक है, कि एक तो मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है यानी कि लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा है, ठीक है, और दूसरा क्या है, भारी अंग कौन सा है यानी कि हैवी ऑर्गन कौन सा है, ठीक है, हैवीएस्ट कौन सा है। तो दो क्वेश्चन यहाँ पर आपके एक साथ है। तो यहाँ पर अगर देखें तो लिवर जो है ऑप्शन में, तो liver is the largest gland यानी कि हमारे शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है, यानी कि मानव शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि और सबसे भारी ग्रंथि है, तो वो कौन सी होती है, लिवर यानी कि यकृत होता है। लेकिन यहाँ पर पूछा क्या गया है, अंग यानी कि ऑर्गन के बारे में बात की गई है। और ऑर्गन कैसे बनते हैं, तो हमारी बॉडी की जो बेसिक यूनिट है वो क्या है बेटा, सेल। सेल यानी कि कोशिका, ये मिलकर के क्या बनाती हैं, टिश्यू। टिश्यूज यानी कि ऊतक बनाती हैं, और टिश्यूज से मिलकर के क्या बनता है हमारा, ऑर्गन बनता है यानी कि अंग बनता है। और ऑर्गन से मिलकर के ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम को मिलाकर के पूरी बॉडी बनी। तो यहाँ पर बात किसकी की जा रही है, ऑर्गन की बात की जा रही है। यहाँ पर ऑप्शंस में है स्किन, लिवर, इंटेस्टाइन और लंग्स। तो largest and heaviest organ of the body यानी मानव शरीर का सबसे बड़ा और सबसे भारी अंग कौन सा है, तो राइट आंसर होगा बी यानी कि skin is the largest and heaviest organ of शरीर का सबसे बड़ा और सबसे भारी अंग त्वचा है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, in fish liver oil which substance is abundant, यानी कि मछली के यकृत का जो तेल है, यकृत को ही क्या कहते हैं हम लोग, यकृत का ही जो दूसरा नाम है वो क्या है, जिगर भी इसको कहा जाता है। तो मछली के जिगर के तेल में कौन सा पदार्थ प्रचुर मात्रा ऑप्शन है आपके vitamin A, vitamin C, vitamin D या विटामिन के। तो जब भी कभी हम लोग देखें कि अगर किसी व्यक्ति को प्रॉब्लम होती है किससे रिलेटेड, अगर किसी व्यक्ति को प्रॉब्लम होती है हड्डियों से संबंधित या हड्डियाँ कमजोर हो जाती तो उस समय पर देखें तो यहाँ पर क्या होता है कि उसको कहा जाता है मछली के की मालिश कीजिए, यानी कि ये हड्डियों को मजबूत करने के लिए, और हड्डियों को मजबूत करने के लिए कौन सा विटामिन पार्टिसिपेट करता है, तो विटामिन डी जो ऑप्शन सी में प्रेजेंट है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, विटामिन डी, यानी कि विटामिन डी प्रचुर मात्रा उपस्थित होता है फिश लिवर ऑयल में या मछली के जिगर के तेल में। ठीक है, क्लियर। तो राइट ऑप्शन आपका सी होगा। अगला प्रश्न है हमारा, in kids BCG vaccine is used from the protection, यानी कि बच्चों में जो बीसीजी का टीका लगाया जाता है इससे बचाव के लिए लगाया जाता है। देखिए छोटे में हम सभी लोगों का वैक्सीनेशन किया गया है, यानी कि सभी लोगों का टीकाकरण हुआ है, हम लोगों को डिफरेंट वैक्सीन लगी हैं, बीसीजी का टीका लगा है, डीपीटी का टीका लगा है, ठीक है, पोलियो ड्रॉप भी लाई गई है। तो ये सभी आपकी जो वैक्सीन्स हैं ये किसके लिए है कि बीमारियों से बचाने के लिए, और ये गवर्नमेंट की तरफ से आपका एक आ, आ, स्कीम चलाई गई थी कि सभी बच्चों को ये वैक्सीन्स दी जाएं ताकि उनको बीमारियां ना हो, वो बीमारियों से बच सके। तो बीसीजी का टीका स्पेशली किस लिए यूज होता है, तो एक तो क्वेश्चन यहाँ है कि what is the full form of BCG, यानी कि बीसीजी का फुल फॉर्म क्या है। तो बीसीजी का जो फुल फॉर्म होता है that is bacillus Calmette Guerin, यानी कि बीसीजी, ठीक है, बीसीजी बैसिलस काल्मेटो ग्यूरिन। तो बीसीजी जो का जो है ये बैसिलस जो यूज होता है ये हमेशा बैक्टीरिया की शेप यानी कि जीवाणु की आकृति के आधार पर दिया जाता है उनका, बैसिलस, कॉकस, ठीक है, स्टेफाइलोकॉकस, ट्रिप्टोबैसिलस, ठीक है। तो ये सभी नाम हमेशा बैक्टीरिया के, के लिए दिए जाते हैं या जीवाणु के लिए दिए जाते हैं। तो जो बीसीजी वैक्सीन है ये जीवाणु जनित रोग से ही बचाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर हम लोग बात, यहाँ पर जो पोलियो है ये तो वायरल इन्फेक्शन है, तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा। अब बात करते हैं किसकी हम लोग, प्लेग की। प्लेग जो है ये आपका थर्टीन सेंचुरी में स्प्रेड हुआ था, तो ये भी आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन तो है लेकिन चूहों के द्वारा होता है और इससे बचाव के लिए बीसीजी। डिप्थीरिया यानी कि खसरा की अगर बात करें तो जो खसरा है ये भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, लेकिन इसके लिए वैक्सीन अलग है। और हम लोग जो बीसीजी की वैक्सीन बच्चों को जो बीसीजी वैक्सीन लगाई जाती है वो ट्यूबरकुलोसिस, जिसको कि शॉर्ट में क्या कह दिया जाता है, टीबी। टीबी यानी कि इसको कहते हैं हम लोग हिंदी में क्षय रोग कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? क्षय रोग के नाम से हम लोग बीसीजी वैक्सीन किस बीमारी के विरुद्ध लगाई जाती है? तो ट्यूबरकुलोसिस से बचाने के लिए बच्चों को लगाया। तो राइट आंसर होगा आपका डी। अगला प्रश्न है हम लोगों का कि which of the following have maximum calorie, यानी कि निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक मात्रा में कैलोरी यानी कि ऊर्जा उपस्थित होती है। और अभी कुछ देर पहले ही हम लोगों ने डिस्कशन किया है कि किससे हमें कितनी ऊर्जा मिलती, तो वहां पर एनर्जी सोर्स के रूप में तीन चीजें हमारे शरीर में होती हैं जिनसे हमें एनर्जी मिलती है। एक तो है कार्बोहाइड्रेट, दूसरा है फैट और तीसरा है प्रोटीन। यानी कि कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन, ये तीन चीजें हैं जो कि ऊर्जा के स्रोत के रूप में करती हैं। और हम लोगों को जो सर्वाधिक मात्रा में ऊर्जा मिलती है वो किसके ऑक्सीडेशन से मिलती है? तो वो हमें वसा के ऑक्सीकरण यानी कि फैट के ऑक्सीडेशन से। और अभी पहले वीडियो में एक क्वेश्चन में हम लोगों ने डिस्कशन किया है कि वन ग्राम ऑफ फैट जब ऑक्सीडाइज्ड होता है, यानी कि एक ग्राम जब वसा ऑक्सीकृत होती है तो हमें कितनी एनर्जी देती है? तो 9.1 कैलोरी एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो फैट के ऑक्सीडेशन से, वसा के ऑक्सीकरण से हम लोगों को सर्वाधिक मात्रा में प्राप्त होती है। राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। अगला प्रश्न है हमारा, how many types of teeth are present in human, यानी कि मानव शरीर में कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं? ऑप्शन है आपके चार, छह, बीस या बत्तीस। तो देखिए मानव शरीर में दांतों की कुल संख्या की अगर बात करें तो वो होता है थर्टी टू एक वयस्क मनुष्य में। तो वयस्क मनुष्य में दांतों की कुल संख्या कितनी होती है? तो बत्तीस होती है। बच्चों में कितने दांत उपस्थित होते हैं? तो बच्चों की अगर हम लोग बात करें तो बच्चों में बीस दांत होते हैं, क्योंकि हम लोग टेम्परेरी टीथ यानी कि अस्थायी दांत के या मिल्क टीथ यानी कि दूध के दांत भी कहा जाता है। ठीक है, लेकिन अगर बात करें कि कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं तो मानव शरीर में चार प्रकार के जाते हैं, तो ऑप्शन ए राइट होगा। और ये चार कौन-कौन से हैं? एक तो है इंसीजर, जिनको कहा जाता है क्या? जिनको कहा जाता है कृंतक, जो कि आगे के हम, और इनका काम क्या होता है? कृंतक का काम होता है भोजन को काटना। ठीक है, दूसरे होते हैं हमारे रदनक, ठीक है, यानी कि कैनाइंस। तो रदनक जो है, आप सभी लोगों ने देखा होगा कि जो रदनक होते हैं यानी कि जो कैनाइंस होते हैं, जितने भी कार्निवोरस एनिमल्स, मांसभक्षी जीव हैं, उनके कैनाइंस ज्यादा लंबे निकले। ठीक है, तो रदनक यानी कि कैनाइंस। ठीक है, फिर होते हैं प्रीमोलर, यानी कि इनको कहा जाता है अग्र चवर्णक। ठीक है, इनको क्या कहते हैं? अग्र चवर्णक कहा जाता है।
ठीक है, इनको क्या कहते हैं? अग्र चवर्णक के नाम से हम लोग, यानी कि प्री मोलर्स। और फिर उसके बाद चौथे तरीके हमारे मोलर्स, यानी कि इनको कहा जाता है चवर्णक। ठीक है, तो ये चार तरीके के जो हम लोगों के दांत हैं, यानी कि फोर टाइप के जो हमारे ये हम लोग होते हैं। तो राइट आंसर होगा ए होगा कि ह्यूमंस में चार तरीके के दांत पाए जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, the smallest gland in human body is, यानी कि मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? ऑप्शंस हैं आपके लिवर यानी कि यकृत, पिट्यूटरी पीयूष ग्रंथि, थायराइड यानी कि अवंटु ग्रंथि या पैंक्रियाज यानी कि अग्नाशय। तो लिवर के बारे में अगर देखें तो हमारी बॉडी की जो लार्जेस्ट और हैवीएस्ट ग्लैंड है, यानी कि मानव शरीर की सबसे बड़ी और सबसे भारी ग्रंथि, तो आंसर होगा आपका लिवर। ठीक, वही बात करें कि मास्टर ग्लैंड कौन सी है तो पिट्यूटरी है। थायराइड जो है ये हमारी सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि। अगर प्रश्न पूछा जाता है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी कौन सी ग्रंथि, अगर पूछा जाए कि मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि, कौन सी ग्रंथि, तो अंतःस्रावी, ठीक है, अंतःस्रावी ग्रंथि की अगर हम करें तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि, तो आंसर होगा थायराइड ग्लैंड। और मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो पैंक्रियास। ठीक है, ये क्या है हमारे शरीर की, ये है हमारे शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि। और साथ ही साथ इसको क्या कहा जाता है, इसको मिश्रित ग्रंथि के नाम से हम लोग नाम से जानते हैं। मिक्स्ड ग्लैंड यानी कि मिश्रित ग्रंथि भी किसको कहा जाता है, तो पैंक्रियास को ही कहा जाता है। तो मानव शरीर की जो सबसे छोटी ग्रंथि है, यहाँ ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा हमारा, पिट्यूटरी हो जाएगा, यानी कि पीयूष ग्रंथि is the smallest gland of the body. ऐसे अगर देखा जाए तो मानव शरीर की जो सबसे छोटी ग्रंथि होती है वो किसको कहा जाता है, वो कहा जाता है पीनियल ग्लैंड को, यानी कि पीनियल ग्रंथि को कहा जाता है। ठीक है, किसको कहा जाता है, पीनियल ग्लैंड को कहा जाता है, यानी कि पीनियल ग्रंथि को। ठीक है, पीनियल काय भी इसको हिंदी में कहते हैं, और ये हमारे पिट्यूटरी के ही पास प्रेजेंट होती है ब्रेन में। ठीक है, तो smallest gland of the body यानी कि मानव शरीर की जो सबसे छोटी ग्रंथि है तो वो तो है हमारी पीनियल ग्लैंड। ठीक है, लेकिन यहाँ ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर देखें तो इनमें सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी हो जाएगी, तो पिट्यूटरी है। ठीक है, तो ये ऑप्शन बेस्ड जो आपका क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है हमारा, dengue fever is spreaded by, यानी कि डेंगू का जो बुखार है ये किसके द्वारा फैलता है? ऑप्शंस है एडीज एजिप्टाई, ये सभी मच्छर की प्रजातियां, एनाफ्लीज।
क्यूलेक्स या मार्बेली। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें कि जो ए, एडीज एजेप्टाई है, एडीज एजेप्टाई को हम लोग टाइगर मच्छर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। दिन के समय पर आप लोग अगर देखिए तो दिन के समय पर आप लोगों को जो मच्छर एक काटता है जिसमें सफेद और काली चित्तियां पाई जाती हैं, जैसे कि जेब्राज में हो, तो वही आपका टाइगर मॉस्किटो है जो कि एजेप्टाई है और ये दिन के समय पर काटता है और इसी से डेंगू फीवर फैलता है। वहीं एनाफ्लीज जो है ये मलेरिया के पैरासाइट का वाहक, ठीक है। मलेरिया किसके द्वारा, किस मच्छर के द्वारा फैलता है, तो एनाफ्लीज के द्वारा, जबकि डेंगू के द्वारा फैलता है तो एडी, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, क्या कह रहा है, insulin is manufactured in which organ, यानी कि इंसुलिन का निर्माण मानव शरीर के किस अंग में होता है। तो ह्यूमन बॉडी में अगर हम लोग देखें तो ह्यूमन बॉडी में इंसुलिन कहाँ से प्रोड्यूस होता है, तो इंसुलिन सबसे पहली चीज तो इंसुलिन क्या है हमारा, इंसुलिन इज अ हार्मोन, ठीक है। इंसुलिन क्या है हमारा, इंसुलिन इज अ हार्मोन है, ठीक है। और ये हमारा करता क्या है, ये हमारे ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करता है। अगर कभी हमारे शरीर में शर्करा की मात्रा अधिक हो रही है, मतलब कि इंसुलिन क्या है, कम है, तो जो डिसीज होती है डायबिटीज, उसमें क्या कहलाता है ये, ये कहलाता है हाइपरग्लाइसीमिया। लेकिन वहीं अगर हमारे शरीर में इंसुलिन की अधिकता हो जाए तो ब्लड शुगर लेवल डाउन हो जाएगा और उसको कहा जाएगा हाइपोग्लाइसीमिया। तो ये इंसुलिन के लेवल के आधार पर, यानी कि इंसुलिन की मात्रा के आधार पर हमारा होता है। और यहीं पर अगर हम लोग देखें तो हमारी बॉडी में जो इंसुलिन है ये किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है, तो जो पैंक्रियाज होता है, यानी कि अग्नाशय, क्योंकि अग्नाशय में क्या उपस्थित होती है, आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, लैंगरहैंस की दीपिकाएं उपस्थित होती हैं, ठीक है। क्या उपस्थित होती हैं, लैंगरहैंस की दीपिकाएं, ठीक है। लैंगरहैंस की क्या उपस्थित होती है बेटा, लैंगरहैंस की दीपिकाएं उपस्थित होती है और उनमें अल्फा, बीटा और डेल्टा टाइप की सेल्स, और इनमें से आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस की जो बीटा सेल्स हैं, यानी कि जो बीटा कोशिकाएं होती हैं, ये हमारी बॉडी में क्या करती, इंसुलिन का प्रोडक्शन करवाती, यानी कि का उत्पादन। तो पैंक्रियाज से इंसुलिन का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, study of bones is called as, यानी कि हड्डियों का जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है, तो स्टडी ऑफ बोन्स यानी कि हड्डियों का जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है, तो it is known as osteology, यानी कि अस्थि विज्ञान जो है इसमें हम लोग हड्डियों का अध्ययन करते हैं, यानी कि स्टडी करते हैं, तो ये आपका क्या कहलाता है, it is known as osteology, यानी कि अस्थि विज्ञान कहलाता है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें ऑर्थोप्लास्टी की, तो हड्डियों के फिर से जोड़ना या उनको टूट फूट को जोड़ना आर्थोप्लास्टी कहलाता है।
ठीक है, हड्डियों की भीतरी संरचना को देखना कि उसमें किस तरीके से कैल्शियम और फास्फोरस डिपॉजिट है, तो वो कहलाता है ऑर्थोस्कोपी, यानी कि हड्डियों को देखना। स्कोपी मतलब क्या है? देखना। तो ऑर्थोस्कोपी जो है ये हड्डियों के दृष्टांत का वर्णन करता है, यानी कि दृश्य दृश्य का वर्णन करता है, देखने को आर्थोस्कोपी कहा जाता है। ठीक है, तो osteology is the study of bones, यानी कि हड्डियों का अध्ययन, यानी कि D is the right answer for this question. अगला प्रश्न है आपका, by the use of polished rice which disease is caused in human body, यानी कि पॉलिश्ड चावल के इस्तेमाल से मानव शरीर में कौन सा रोग होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन है आपका बेरी बेरी जो कि एक चर्म रोग है, नाइट ब्लाइंडनेस यानी कि रतौंधी, रिकेट्स यानी कि सूखा रोग, गाउट जो है ये आपका ये भी एक डिसीज है। ठीक है, अब यहाँ पर देखा जाए तो जो गाउट डिसीज है ये हमारे ज्वाइंट्स में होता है, खासतौर पर फिंगर्स के जॉइंट्स पे, यानी कि उंगलियों की जो संधियां हैं वहां पर गाउट डिसीज होती है। तो ये आपका हड्डियों से संबंधित है, यानी कि विटामिन डी में रहेगा। रिकेट्स छोटे बच्चों में सूखा रोग हो जाता है, तो यहाँ पर देखा जाए तो छोटे बच्चों में सूखा रोग होता है, हड्डियां टेढ़ी हो जाती हैं, तो ये दोनों आपके विटामिन डी की डिफिशियंसी से रिलेटेड है। लेकिन अब बात की जा रही है पॉलिश्ड राइस में, तो चावल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो चावल में देखा जाए तो कार्बोहाइड्रेट सबसे ज्यादा होता है, लेकिन वो शुगर है स्टार्च के फॉर्म में। लेकिन वहीं अगर हम लोग देखें कि चावल में जो विटामिन होता है वो कौन सा होता है? विटामिन बी प्रेजेंट होता है, और उसमें भी विटामिन बी वन जिसका कि रासायनिक नाम क्या है? थायमीन। ठीक है, जिसका रासायनिक नाम क्या है? थायमीन है। तो थायमीन जो है या विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो बेरी बेरी। और जो कैसमीर फंक थे, कैसमीर फंक थे जो कि एक वैज्ञानिक थे, और इन्होंने विटामिन का नामकरण और साथ ही साथ चावल की ऊपरी परत से एक रासायनिक पदार्थ निकाला था जिसका नाम था थायमीन, जिसको आज हम विटामिन वन के नाम से जानते हैं। और इन्होंने नामकरण कब किया था? 1912 यानी कि 1912 ईस्वी में इन्होंने विटामिन का नामकरण किया था और 1911 में खोजा था। तो यहाँ पर थायमीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो बेरी बेरी राइट आंसर यही हो जाएगा। अब पॉलिश्ड राइस क्या होता है कि जब हम लोग चावल को कड़ मतलब धान को कड़वाते हैं, चावल निकालते हैं धान से, तो उस समय पर क्या होता है कि जब हम लोग इसको कड़वा रहे हैं तो उस समय पर क्या होता है कि वहां पर अगर मशीन को टाइट चलाया जाता है तो चावल की ऊपरी परत भी क्या हो जाती है, निकल जाती है और चावल शाइनी हो जाता है। तो ये आपका क्या है, ये आपका थायमीन होता है, यानी कि पॉलिश्ड राइस अगर खाया जाएगा तो बेरी बेरी डिसीज कॉज हो जाएगी।
ठीक है, मूव करते हैं आज के हमारे अगले प्रश्न की तरफ। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which vitamin is present in citrus fruit, यानी कि जितने भी हमारे खट्टे रसदार फल हैं। देखिए सिट्रस फ्रूट का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ खट्टा फल, खट्टे लेकिन रसदार फल हैं, उनमें कौन सा विटामिन है? तो यहाँ पर ऑप्शन है आपका vitamin A, vitamin C, vitamin D और विटामिन के। तो जितने भी हमारे खट्टे और रसदार फल होते हैं बेटा, उन सभी में अगर तो कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन सी, जिसको कि हम लोग इम्यून विटामिन यानी कि प्रतिरक्षी विटामिन भी कहते हैं। साथ ही साथ ये हमारा मैक्रोन्यूट्रिएंट भी है, यानी कि वृहद पोषक तत्व की कैटेगरी में आता है। कौन सा? Vitamin C. और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें तो जो विटामिन सी है हमारा, इसको अगर देखा तो ये सबसे ज्यादा हीट स्टेबल विटामिन, यानी कि उच्च ताप को ये आसानी से सहन कर भी सकता है। हीट स्टेबल विटामिन, इसको क्या कहते हैं? हीट स्टेबल कहा जाता है। सबसे ज्यादा सारे विटामिन में सबसे ज्यादा जो हीट स्टेबल है वो हमारा कौन सा है? विटामिन। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को ये क्वेश्चन सीरीज प्रश्न समझ में आए होंगे और आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको जितने भी अपडेट्स हैं वो आपको मिलते रहें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।